सिकंदर में दबंग का सॉलिड फार्मूला अपनाने जा रहे सलमान खान करेंगे ये जोरदार काम। सलमान खान की अगली पिक्चर सिकंदर होने वाली है। पसलियों में लगी चोट के बावजूद वो इसका शूट कर रहे हैं। अब फिल्म में एक दबंग वाला फॉर्मूला अपनाने जा रहे हैं। ये फॉर्मूला क्या है और इसे फिल्म में कैसे अप्लाई किया जाएगा, आइए बताते हैं। एक वक्त था कि सलमान खान हिट मशीन थे, लगातार उनकी फिल्में पैसा छाप रही थीं। इस समय बॉक्स ऑफिस पर उनका माहौल ठंडा है। दो में आई टाइगर थ्री भी उम्मीद पर खरी नहीं उतरी। अब उनको आने वाली फिल्म सिकंदर से भरपूर उम्मीद होगी। इसको ग्रैंड बनाने की पूरी कोशिश भी की जा रही है। इसमें दबंग वाला फॉर्मूला लागू किया जा रहा है। ऐसा कहा जा रहा है कि इसके दो गाने यूरोप में शूट किए जाएँगे। ये गाने कैसे होंगे, इनमें क्या होगा, हम इसे दबंग वाला फॉर्मूला क्यों कह रहे हैं, आइए विस्तार से बताते हैं। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक सिकंदर में दो अच्छे गाने रखने की कोशिश की जा रही है। प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला चाहते हैं कि ये गाने चार्ट बस्टर साबित हों। सिर्फ ऑडियो के लिहाज से नहीं, इनके वीडियो भी बेहतरीन बनाए जाने की बात कही जा रही है। एक गाना डांस नंबर होगा और दूसरा होगा रोमांटिक सॉन्ग। दोनों में सलमान और रश्मिका एक साथ दिखेंगे। इन गानों को यूरोप में कहीं शूट किया जाएगा। अभी इसके शूट के लिए रेकी चल रही है। जल्द ही फाइनल लोकेशन लॉक की जाएगी। डायरेक्टर मुरुगदास कोई जल्दी नहीं करना चाहते हैं। वो और साजिद मिलकर सलमान के इन गानों को अव्वल दर्जे का बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इन दोनों गानों को प्रीतम ने कंपोज किया है। इससे पहले वो सलमान और साजिद नाडियाडवाला के साथ किक में काम कर चुके हैं। उसके गाने भी खूब चले थे। फिलहाल प्रीतम की तरफ से दोनों गाने तैयार हैं, बस इनके शूट होने की देर है। इन दोनों गानों को संभवतः फिल्म के प्रमोशन में इस्तेमाल किया जाए। आजकल ये ट्रेंड है, ट्रेलर और टीजर के साथ दो से तीन गाने फिल्म की रिलीज से पहले जरूर आते हैं। इससे फिल्म का माहौल बनाने में मदद मिलती है। सिकंदर में सलमान की ही एक फिल्म दबंग वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। इसमें भी तेरे मस्त मस्त दो नैन जैसा लव सॉन्ग और हमका पीनी है जैसा डांस नंबर था। ये दोनों गाने बहुत हिट हुए थे। इन्हें साजिद वाजिद की जोड़ी ने कंपोज किया था। अब देखते हैं सिकंदर के लिए प्रीतम के बनाए गाने 2010 वाला जादू कर पाते हैं कि नहीं। हालाँकि दबंग में मुन्नी बदनाम जैसा आइटम सॉन्ग भी था। सिकंदर के लिए अभी ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि इसमें भी कुछ वैसा हो सकता है, लेकिन आजकल की कमर्शियल फिल्मों का जैसा ट्रेंड है, हो सकता है कि इसमें भी एक ऐसा ही गाना हो। फिर ये गाना रील में चलेगा और इससे सोशल मीडिया के जमाने में पिक्चर को हिट कराने में मदद मिलती है। कहा जा रहा है कि सलमान इसमें कुछ ऐसा करने वाले हैं जो उन्होंने इससे पहले नहीं किया है।
सिकंदर नाम के अनुसार ही उनका किरदार भी होगा, उसमें थोड़ा किक वाला एटीट्यूड और एरोगेंट होगा। फिल्म में एक स्ट्रॉन्ग मैसेज भी दिया जाएगा। मूवी में सलमान एक बड़े सोशल रैकेट को एक्सपोज करेंगे। अब वो ऐसा कैसे करते हैं, फिल्म कैसी होती है, ये सब 2025 की ईद को पता चलेगा। काहे कि सिकंदर इसी मौके पर रिलीज होने वाली है।